अभिवादन स्वीकार करें, मैं हूं Manisha और आप देख रहे हैं चैनल अनफोल्डिंग फैक्ट्स। साथियों, क्या आप जानते हैं कि देश के प्रथम प्रधानमंत्री Pt. Jawahar Lal Nehru ने अपनी वसीयत में क्या लिखा था? आपको जानकर हैरानी होगी कि वे अपनी मौत के बाद किसी भी तरह का धार्मिक अनुष्ठान नहीं कराना चाहते थे। अपनी वसीयत इच्छा पत्र में उन्होंने देश और देशवासियों के नाम भावुक बातें लिखी थी। जवाहरलाल नेहरू की वसीयत 21 जून उन्नीस सौ चौवन को लिखी गई और 3 जून 1964 को जनता के लिए जारी की गई। नेहरू ने अनुरोध किया था कि उनके शरीर का अंतिम संस्कार किया जाए और उनकी राख को पूरे भारत में बिखेर दिया जाए। मुझे उस महान विरासत पर गर्व है जो हमारी रही है और है, और मुझे पता है कि मैं भी हम सभी की तरह उस अखंड श्रृंखला की एक कड़ी हूँ जो भारत के प्राचीन अतीत में इतिहास की शुरुआत में वापस जाती है। मैं उस जंजीर को नहीं तोड़ूंगा क्योंकि मैं इसे संजोकर रखता हूँ और इससे प्रेरणा लेता हूँ, और मेरी इस इच्छा के साक्षी के रूप में और भारत की सांस्कृतिक विरासत के लिए मेरी अंतिम श्रद्धांजलि के रूप में मैं यह अनुरोध कर रहा हूँ कि मेरी मुट्ठी भर राख को फेंक दिया जाए इलाहाबाद में गंगा नदी के तट पर, जो उसे महान महासागर में ले जाएगी जो भारत के तट को धोता है। मैं चाहता हूँ कि मेरी राख का एक बड़ा हिस्सा हवाई जहाज में हवा में ऊपर ले जाया जाए और उसे ऊंचाई से बिखेरा जाए, ताकि वे खेत जहां भारत के किसान मेहनत करते हैं वे भारत की धूल और मिट्टी में मिल जाएं और भारत के अभिन्न अंग बन जाएं। देशवासियों से मिले स्नेह प्रेम के प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हुए नेहरू ने अपनी वसीयत में लिखा था, मुझे भारत के लोगों से इतना प्यार और स्नेह मिला है कि मैं इसका एक छोटा सा अंश भी उन्हें लौटा नहीं सकता, और वास्तव में स्नेह जैसी मूल्यवान चीज के बदले में कुछ लौटाया भी नहीं जा सकता। इस देश में कई लोगों की प्रशंसा की गई है, कुछ को श्रद्धेय समझा गया है, लेकिन मुझे भारत के सभी वर्गों के लोगों का स्नेह इतनी प्रचुर मात्रा में मिला है कि मैं इससे अभिभूत हूँ। मैं केवल आशा ही कर सकता हूँ कि जब तक मैं जीवित हूँ मैं अपने लोगों और उनके स्नेह से वंचित न रहूँ। अपने असंख्य साथियों और सहकर्मियों के प्रति मेरे मन में गहरा कृतज्ञता भाव है। हम कई महान कार्यों में सहभागी रहे हैं और हमने एक साथ सफलता का सुख और असफलता का दुख साझा किया है। मेरी मृत्यु के बाद ना हो धार्मिक अनुष्ठान। मैं पूरी ईमानदारी से यह घोषणा कर रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरी मृत्यु के बाद किसी भी तरह का कोई धार्मिक अनुष्ठान किया जाए। मैं ऐसे किसी भी अनुष्ठान में विश्वास नहीं करता, इसलिए मेरी मृत्यु के बाद ऐसा करना वास्तव में पाखंड होगा। ऐसा करना स्वयं को और अन्य लोगों को धोखा देने के समान होगा।
मेरी राख का हिस्सा वतन को समर्पित। मैं चाहता हूँ कि जब मेरी मृत्यु हो तो मेरे शरीर का दाह संस्कार कर दिया जाए। यदि मेरी मृत्यु विदेश में होती है तो मेरा दाह संस्कार वहीं कर दिया जाए और मेरी राख को इलाहाबाद भेज दिया जाए। इसमें से मुट्ठी भर राख प्रयाग में संगम में बहा दी जाए, जो हिंदुस्तान के दामन को चूमते हुए समंदर में जा मिले। मेरी राख का ज़्यादा हिस्सा हवाई जहाज़ से ऊपर ले जाकर खेतों में बिखेर दी जाए। वो खेत जहाँ हजारों मेहनतकश इंसान काम में लगे हैं, ताकि मेरे वजूद का हर ज़र्रा वतन की खाक में मिलकर एक हो जाए। इस राख का कोई भी हिस्सा ना ही बचाकर रखा जाए और न ही संरक्षित किया जाए। तदनुसार 7 जून 1964 को नेहरू की राख का एक हिस्सा जो तीन मूर्ति भवन को लौटा दिया गया था, एक कार में तीन सशस्त्र सेवा प्रमुखों से पहले एक औपचारिक बंदूक गाड़ी पर एक अंतिम संस्कार के कलश में निवास छोड़ दिया गया। फिर अस्थियों को एक विशेष ट्रेन द्वारा नई दिल्ली से इलाहाबाद ले जाया गया, जहां उन्हें एक काफिले में नेहरू परिवार के घर आनंद भवन में एक घंटे के लिए ले जाया गया। फिर उन्हें काफिले से इलाहाबाद होते हुए संगम घाट ले जाया गया। राख को गंगा में एक स्थान पर ले जाया गया। साथ में अन्य गणमान्य व्यक्तियों, दूरसंचार कर्मियों और एक भारतीय सेना के ब्रास बैंड को भी पहुंचाया गया। बैंड ने कलश से एक क्षण पहले एबाइड विद मी भजन बजाया और राख को गंगा में विसर्जित कर दिया। इलाहाबाद किले में एक बंदूक विसर्जन के ठीक समय पर सलामी फायरिंग कर रही थी। राख के दो अन्य हिस्सों को सरकारी अधिकारी निकोबार द्वीप समूह और पोर्ट ब्लेयर ले गए। उस राख को 8 जून को समुद्र में विसर्जित कर दिया गया। 12 जून को 8 बजे से 12 बजे के बीच राख का बड़ा हिस्सा इंडियन एयरफोर्स के विमानों के द्वारा देश भर में पहले से निर्दिष्ट 20 स्थानों पर एक साथ बिखेरी गई। ये थी हमारी आज की वीडियो देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की वसीयत के ऊपर। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।